halla bol में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ खालिद हसन। चुनाव से पहले महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा हर पार्टी के घोषणा पत्र में टॉप लिस्ट में शामिल होता है। आज के समाज में सुरक्षा से कोसों दूर खड़ी महिलाओं की आँखें शर्म से झुक जाती हैं जब सदन में खड़े विधायक और सांसद मर्यादा को भूलकर बेतुके बयान दे जाते हैं। इस बार विवादित बयान की शुरुआत तब हुई जब केंद्र सरकार ने लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल से बढ़ाकर 21 साल करने की पहल की। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री और कर्नाटक विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष रमेश कुमार ने गुरुवार को विधानसभा में बलात्कार पर एक और अभद्र टिप्पणी कर विवाद खड़ा कर दिया, जिसकी सड़क से लेकर सदन में निंदा की गई।
Is a saying, when rape is inevitable, lie down and enjoy it. But that's exactly the position into which you are. It is a saying, when rape is inevitable, lie down and enjoy it. But that's exactly the position into which you are.
तो देखा आपने कि कैसे बेशर्म बयान पर बेशर्म हँसी बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, नेताओं की ओर से महिला सशक्तिकरण की बात की जाती है, लेकिन कोई ऐसी पार्टी नहीं है जिसके नेताओं ने इस तरह की बदजुबानी महिलाओं को लेकर नहीं की गई। सपा सांसद शफीकुर रहमान बर्क, जो कि संभल से संभल से सांसद हैं, उन्होंने 21 साल उम्र करने को लेकर कहा कि इससे आवारगी बढ़ेगी। इस घटिया सोच को आप समझ सकते हैं। दूसरे सपा के ही सांसद मुरादाबाद से एसटी हसन ने भी इसी तरह से विवादित बयान दिया और रमेश कुमार का बयान हमने आपको दिखाया है कि किस तरह से जब उन्होंने महिलाओं को लेकर अभद्र टिप्पणी की तो वहाँ पर जिनको सदन की चलाने की ज़िम्मेदारी होती है, वो मुस्कुरा रहे थे। इससे इस मानसिकता का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है और आप हमारे साथ हल्ला बोल में जुड़ सकते हैं और हल्ला बोल में जुड़कर आप अपनी राय दे सकते हैं। हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पे चल रहा है। बता दें आपको कि सरकार इसी शीतकालीन सत्र में लड़कियों की उम्र 21 साल करने को लेकर बिल लाने वाली है और इसी को लेकर अब इस पर जो विपक्षी नेता हैं खास करके उनके बोल बिगड़ गए हैं। चाहे वो कांग्रेस के विधायक हों कर्नाटक से रमेश कुमार या सपा के सांसद हों यूपी से महिलाओं पर बयान देते हुए ये मर्यादा भूल जाते हैं और ऐसी टिप्पणी करते हैं जिसे कोई भी इंसान सुनना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि बोलने से पहले नेताओं को सोचना चाहिए कि वो क्या बोल रहे हैं। उनकी ज़िम्मेदारी होती है। बहुत लोग लोगों के लिए, अपने इलाके के लिए वो रोल मॉडल होते हैं, लेकिन इस तरह की घटिया बयानबाजी महिलाओं को लेकर। तो आप भी हमारे साथ जुड़िए और halla bol में जुड़कर अपनी राय दीजिए। आप क्या सोचते हैं ऐसे नेताओं के बारे में जो इस तरह की घटिया बयानबाजी महिलाओं को लेकर करते हैं, जो बयान देते हुए अपने ज़ुबान पर लगाम तक नहीं लगाते? क्या ऐसे नेताओं पर आपके अनुसार क्या होना चाहिए? आपकी राय क्या है? आप क्या सोचते हैं? इसके लिए आप हमारे साथ जुड़िए। आंचल एक दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। आंचल, क्या राय है आपकी?
देखिए, जो मामला है जिन्होंने ये कोई कहावत नहीं है कि लेट ली और मज़े लीजिए, ना ये कोई तरीका है, क्योंकि जिसके साथ हो रहा है सर वो आप बीती वो सिर्फ समझ सकता है। और ये कहना कि लेटे और मज़े लें, ये एक स्टेटमेंट एक नेता को क्या कहना है क्या नहीं कहना, ये भी मायने रखता है, क्योंकि सर ये कोई छोटी सी बात नहीं है, एक किसी की ज़िंदगी की सवाल है, किसी की इज्जत का सवाल है, तो इनको इस तरीके से नहीं कहना चाहिए।
हम्म हम्म
और रही बात सर, मामले की पूरी जांच की जानी चाहिए, इन पर केस किए जाने चाहिए कि इनका इस्तीफा लिया जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
जी।
ठीक है आंचल, आप हमारे साथ जुड़ी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप भी जुड़ सकते हैं, नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे है, वहाँ से नंबर लीजिए, कॉल कीजिए और अपनी राय दीजिए कि क्या ये जो नेता है आखिर इनकी ज़ुबान फिसलती है या सुर्खियों में बने रहने के लिए ये अपनी ज़ुबान को फिसलाते हैं। ऐसे नेताओं पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए? क्या ऐसे नेताओं का सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए? आप हमारे साथ जुड़िए, हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पे लगातार चल रहा है। सवाल यह है कि ऐसे नेताओं से महिला सशक्तिकरण की उम्मीद कैसे की जा सकती है जो इस तरह की घटिया बयानबाजी करते हैं? महिलाओं को लेकर इस तरह की सोच ऐसे नेताओं के बयान से सामने आते हैं। कमाल की बात तो यह है कि ये घटिया बयान देने वाले जो नेता हैं उन पर अब तक कोई एक्शन नहीं लिया गया है। और एक दर्शक गुरुग्राम से राम हमारे साथ जुड़ गए हैं। राम जी, क्या कहना चाहेंगे?
हेलो।
जी राम जी बोलिए।
हाँ जी खालिद जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
सर जी मैं बताना चाहता हूँ,
हम्म।
जरूरी नहीं है कि विपक्ष हो, मौजूदा सरकार भी अज्ञानी हो सकती है, सब मानुष हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जो 21 साल की बात कर रहे हैं, मैं ये पूछना चाहता हूं आपसे या सरकार से भी पूछना चाहता हूं, तो 21 साल से पहले जो बच्चे भटकते हैं, चौक चौराहे पे दूध पी रहे, सिगरेट पी रहे, जुआ खेल रहे हैं, मॉलों में देह व्यापार हो रहा है, उसके बारे में कौन मतलब विचार करेगा, उसके बारे में कब सोचा जाएगा?
हम्म। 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 उसके लिए भी, उसके लिए भी कानून है राम जी, और उसके लिए भी सरकार एक्शन लेती है और आपकी भी जिम्मेदारी बनती है।
21 साल से पहले
आप समाज में रहते हैं, आपकी भी जिम्मेदारी है।
जिम्मेदारी बस
आपको आपत्ति क्या है लड़कियों की उम्र बढ़ाने में?
मेरी उम्र, उम्र ये है कि मेरी बात सुनो, बच्चे जो होते हैं राधा कृष्ण और शंकर पार्वती का प्यार मानते नहीं आप, उसी के ये ठीक है, हो सकता है 21 साल के शादी, पहले भी 25-25 साल में शादी हो रही है, उनको पर ध्यान दो, मतलब भ्रूण हत्या कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है राम जी, ठीक है। तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, लगातार आप जुड़कर अपनी बात रख सकते हैं। शिखा एक दर्शक गुरुग्राम से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। शिखा, क्या कहेंगे आप?
अ, सर, अ, जो ये स्टेटमेंट दी है अभी अ, विधायक है जो कर्नाटक से, उन्होंने, मैं कहना चाहती हूँ कि अ, जो भी आपके चैनल के माध्यम से कि जो लड़कियां हैं वो खुद से ही स्ट्रांग रहे, क्योंकि जो देश संभाल रहे हैं, महिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, तो उनसे भी हम कोई उम्मीद नहीं लगा के रख सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरीके की जो स्टेटमेंट ये दे रहे हैं अभी बेहद ही शर्मसार करने वाली है।
हम्म।
तो इसीलिए मैं बस आपके चैनल के माध्यम से लड़कियों को बोलना चाहती हूँ कि वो खुद ही स्ट्रोंग रहे।
क्या चाहती हैं ऐसे नेताओं पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए?
जी ऑब्वियसली सर, ऐसे नेताओं का इस पे सबसे पहले तो इस्तीफा लिया जाना चाहिए, और जो इन्हें कमान दी गई है देश को संभालने की, जिन पे हम भरोसा भी नहीं कर सकते आज के डेट में, इस तरीके की जो बयानबाजी है, मजाक बनाया जा रहा है लड़कियों को।
हम्म। हम्म।
तो बस आपके चैनल के माध्यम से मेरी यही अपील है कि लड़कियों को खुद ही स्ट्रोंग रहना चाहिए, ना दे, देश के जो संभाल रहे हैं उनके भरोसे रहना चाहिए, ना ही।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल शिखा, आप हमारे साथ जुड़ी, इसके लिए आपका शुक्रिया। तो जो दर्शक, खास करके जो लड़कियां जुड़ रही हैं, उनका यही कहना है कि ऐसे नेताओं का इस्तीफा लेना चाहिए, इस तरह की बयानबाजी करने से उनको बचना चाहिए और साथ ही ऐसी मानसिकता भी दिखाती है कि सदन में ये बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, लेकिन जब महिलाओं पर बयान देने की बात आती है तो उस मानसिकता का भी पर्दाफाश हो जाता है जो एक सफेद पोश नेताओं के पीछे छुपा होता है। आप भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ, लगातार हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पे है और इसके माध्यम से जुड़कर आप अपनी बात रख सकते हैं।
तो जल्दी से कॉल कीजिए। नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे चल रहा है, वहां से नंबर लीजिए और कॉल कीजिए और अपनी राय दीजिए। सवाल यह है कि अगर सरकार लड़कियों की उम्र 21 साल कर रही है शादी की, तो इसमें दिक्कत क्या है? सरकार चाहती है कि जो मातृत्व मृत्यु दर है उसमें कमी लाई जाए, लड़कियां अपने पैरों पर खड़े हो सकें, तो इसमें दिक्कत क्या है? और ऐसी बयानबाजी क्यों? क्या सुर्खियों में बने रहने के लिए या फिर महिलाओं का अपमान करना ऐसे नेताओं की जुबान पर रहता है? ऐसे में उन पार्टियों को भी अपने नेताओं पर संज्ञान लेना चाहिए जो महिलाओं को लेकर इस तरह की ओछी बातें करते हैं, घटिया बातें करते हैं, निचले स्तर पर जाकर टिप्पणियां करते हैं। अगर पार्टियां खुद एक्शन लेना शुरू कर दें तो शायद बचाव की जगह ये नेता ऐसी बयानबाजी से डरेंगे। इसलिए किसी भी पार्टी के नेता हो, अगर उन्होंने महिलाओं पर अपमानजनक टिप्पणी की है तो उस पार्टी की जिम्मेदारी है कि वो उनके खिलाफ एक्शन ले। इस बयान के बाद महिलाओं में भी गुस्सा, लड़कियों में भी गुस्सा देखने को मिल रहा है। और ऋषभ एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं। ऋषभ, क्या कहेंगे?
सबसे पहले सर मैं ये बोलना चाहता हूँ कि हमारे देश में इनका मजाक आज से नहीं पहले से ही होता चला आ रहा है। इसके पहले कुछ दिन पहले मुलायम सिंह यादव ने जो कि लड़कियों के रेप के बजाय रेप पे उन्होंने गलत टिप्पणियां की थी। आज मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ। सबसे बड़ी सवाल ये है कि जो कांग्रेस पार्टी के नेता जो बोलते हैं प्रियंका गांधी वाड्रा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, अब क्या इन्हें कांग्रेस की फिर ये माफ कर सकते हैं?
चलिए ऋषभ, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो सवाल दर्शकों के तरफ से भी आ रहा है कि जब नेता इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, महिला सशक्तिकरण की बातें करते हैं, या फिर लड़की हूं लड़ सकती हूं जैसे नारे दिए जाते हैं, लेकिन उसी लड़की का अपमान उस पार्टी के नेता करता है, तो आप क्या उम्मीद लगाएंगे? सवाल कई है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर ऐसी मानसिकता पर लगाम कैसे लगाई जाए? क्या पहले नेता अपने आसपास नहीं देखते, अपने घरों में नहीं देखते कि इस तरह से विवादित बयान देते हैं, या फिर सुर्खियों में बने रहना उनका मकसद है? सुर्खियों में बने रहने की वजह से किसी का अपमान करना कितना सही है?
आप भी हमारे साथ जुड़िए, नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे है। और गौरव एक दर्शक फरीदाबाद से हमारे साथ जुड़ गए हैं। गौरव जी, क्या कहेंगे?
सर, मैं यही कहना चाहूँगा कि जिस तरीके की बयानबाजी कही की गई उस उसके बाद में सभापति जो हैं वो भी हंस रहे थे, तो कहीं ना कहीं ये शर्मनाक है। उस टाइम ही उनको सदन से बाहर कर देना चाहिए था।
हम्म हम्म
और दूसरा, जिस भी पार्टी से वो बिलोंग करते हैं उनको भी पार्टी से बाहर कर देना चाहिए उनको। और इस तरीके का एक पहला बयान नहीं है, इससे पहले भी लगातार बयान आते रहे हैं।
हम्म हम्म
तो लड़कियों को लेकर ये साफ नजरिया नहीं है। जो पॉलिटिकल जो पार्टी के जो नेता हैं उनका नजरिया इस तरीके का है कि वो लड़कियों को इस तरीके से देखते हैं।
हम्म
तो ऐसे लोगों को राजनीति में रहने का कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि आने वाले टाइम में और दूसरे भी इनको देखा देख इस तरीके के बयान देंगे तो कहीं ना कहीं शर्मनाक है। पार्टी से बाहर कर देना चाहिए ऐसे लोगों को।
हम्म हम्म
अगर फिर भी पार्टी में रखते हैं तो ऐसे लोगों को भी समझ, समझना चाहिए कि ऐसी पार्टी को वोट ही नहीं करें, क्योंकि क्योंकि इस तरीके के अगर सत्ता में आएंगे लोग तो कहीं ना कहीं बहन बेटियां जो है वो सुरक्षित नहीं होंगी।
हम्म
जी।
हम्म। लोगों का डर जायज भी है, क्योंकि इस तरह की अगर बयानबाजी आए अगर होगा नेताओं की ओर से तो उनके सफेद कपड़ों के पीछे जो मानसिकता छुपी है वो बयानों से सामने झलक रही है और यही डर लोगों को सता रहा है। दर्शक भी जो जुड़ रहे हैं उनका लगातार कहना है कि इस पर खुद पार्टियों को संज्ञान लेना चाहिए, इस पे आरोप प्रत्यारोप से ऊपर उठकर कार्रवाई करने की जरूरत है ताकि ऐसे लोग कभी महिलाओं के खिलाफ इस तरह की बदजुबानी ना करें। अगर लड़कियों की जो शादी की उम्र है सरकार 21 साल करने जा रही है तो इसमें आपत्ति क्या है? अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में जहां लड़कियों की शादी की उम्र 16 साल है तो वहीं लड़कों के लिए 18 साल वहां पे तय किया गया है। भारत में इससे पहले तक लड़कियों की शादी जो है वो 18 साल तक तय की गई थी। अब सरकार इसे बढ़ाकर 21 साल करने जा रही है और लड़कों की शादी का जो समय है वो 21 साल सरकार की ओर से तय है। इसी तरह से अगर बांग्लादेश में की बात करें तो बांग्लादेश भी भारत की तरह ही वहां भी ये उम्र सीमा लागू है, क्योंकि वहां भी लड़कियों की शादी 18 और लड़कों की शादी 21 साल करने की जो समय है वो सरकार की ओर से तय की गई है। चीन की बात करें तो चीन में लड़कियों की शादी 20 साल में की जाती है, वहां की सरकार की तरफ से यह निर्धारित किया गया है और लड़कों की शादी की उम्र वहां 22 साल है। लेकिन जैसे ही भारत सरकार अब इसको लेकर बिल लाने की तैयारी कर रही है कि लड़कियों की जो उम्र है वो 18 साल से बढ़ाकर 21 साल किया जाए। अब इस पर नेताओं की बदजुबानी भी शुरू हो गई है। रमेश कुमार कांग्रेस विधायक, उन्होंने विधानसभा में, कर्नाटक के विधानसभा में विवादित बयान दिया, जिसे सुनना भी कोई शख्स पसंद नहीं करेगा। यह कोई पहला मामला नहीं है कि इस तरह के वो विवादित बयान देते हैं। जब तेरह महीने सरकार बनाने के बाद कांग्रेस की सरकार चली गई थी कर्नाटक में, तब विधानसभा स्पीकर थे, उस समय भी इन्होंने इसी तरह का कुछ विवादित बयान दिया था और फिर कल भी उन्होंने इसी तरह का बयान दिया। तो अब सवाल यह है कि इतने वरिष्ठ होने के बाद से इस तरह की घटिया अगर बात कोई करता है तो आप क्या कहेंगे? जुड़िए हमारे साथ, नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे है और वहां से नंबर लेके आप कॉल कर सकते हैं, कॉल करके अपनी राय दे सकते हैं उन नेताओं के बारे में कि जब वो आपके दरवाजे पर वोट मांगने के लिए जाते हैं तब उनके विचार कैसे होते हैं और जब जीत कर सदन में पहुंच जाते हैं तब उनकी सोच कैसी हो जाती है। अगर आपको भी लगता है कि ऐसे नेता जिन्हें बोलने की तमीज नहीं है कि महिलाओं को लेकर क्या कहना चाहिए, उस पर आपकी राय क्या है? नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे है और वहां से आप नंबर लेके कॉल कर सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सरकार ने लड़कियों की उम्र 21 साल करने को लेकर कमेटी भी बनाई थी। कमेटी ने यह रिपोर्ट दी थी कि जो लड़कियों का जो पहला बच्चा हो वो 21 साल की उम्र में होनी चाहिए, क्योंकि उससे पहले कई बार जो माता है उसको नुकसान पहुंचता है और जान तक चली जाती है। राजस्थान से एक दर्शक मनीष हमारे साथ जुड़ चुके हैं, क्या कहेंगे?
हाँ जी सर, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपको कि आपने एक अपने माध्यम से हम लोगों को जो लास्ट दिन के ऊपर जो अपने कानून लगते हैं उन लोगों को आपने बोलने का मौका दिया है।
जी बोलिए। हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि अधिकतर जो डिबेट होती है अपने उनके अंदर जो जितने भी एमएलए एमपी थे वही लोग होते हैं जो बोलने के लिए होते हैं।
हम्म।
तो सर जो आप भी कानून बनाया सर कि 18 से 21 साल की उम्र होनी चाहिए लड़की की, सर बहुत बहुत अच्छा कानून बनाया गया है सर।
हम्म।
क्योंकि होता है कि आप देखेंगे हम कि अगर कोई भी अगर लड़की ले लो या लड़का ले लो, अगर वो अपना टेंथ स्टैंडर्ड पास करता है तो, तो उसका एज हो जाता है तेरह चौदह साल के आसपास, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद ट्वेल्थ करेगा, पंद्रह साल सोलह साल हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद कॉलेज करेगा, कॉलेज करने के बाद में उसका इजीली बीस साल के आसपास चला जाएगा।
हम्म। हम्म।
ठीक है?
ठीक है।
इसके अलावा जैसे उसके बाद में उसने कुछ आगे करने का सोचा तो उसके बाद में उसके पास ऑप्शन नहीं होता लड़की के पास अगर देखा जाए तो।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर देखते हैं हमारा जो समाज है अस्सी परसेंट भारत के अंदर अस्सी परसेंट लोग गाँव के अंदर निवास करते हैं, ठीक है?
हम्म। हम्म।
वहां पर शिक्षा तो पहुंच रही है, लेकिन जो लोगों का ये है कि अट्ठारह साल तक की लड़की की उनको शादी करनी है तो उस वजह से वो लोग आगे बढ़ नहीं बढ़ पा रही वहां की लड़कियां।
हम्म।
तो सर काफी अच्छा सरकार का ये जो बनाया गया है कानून काफी अच्छा है।
ठीक। ठीक है मनीष जी, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका शुक्रिया। प्रकाश, एक दर्शक हमारे साथ दिल्ली से जुड़ गए हैं। प्रकाश जी, क्या कहेंगे?
जी नमस्कार खालिद भाई।
नमस्कार सर।
और इस जो ये बयानबाजी करते हैं, इस तरह की बयानबाजी को ये पहला बयानबाजी नहीं है। आप देखेंगे कि इससे पहले भी जो उत्तराखंड के मंत्री रह चुके हैं वो उन्होंने भी बोला था कि अगर फटी जींस पहन के लड़की बाहर निकलती है तो उनके साथ रेप होगा ही।
हम्म। हम्म।
कोई नेता कह रहे हैं कि आप अगर इस तरह से लड़कियां रात में बाहर आएगी तो रेप होगा। ये विधानसभा में रमेश कुमार जी बोल रहे हैं कि मतलब अगर लड़की के साथ रेप हो तो लेट जाओ मजे लो।
हम्म।
इस तरह की बयानबाजी बहुत ही शर्मनाक बयानबाजी है और इस तरह के व्यक्ति को नेता नहीं बल्कि इसको तुरंत ही पार्टी से बाहर की रास्ता दिखा देनी चाहिए।
हम्म। ठीक है प्रकाश जी, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका शुक्रिया। दर्शकों का गुस्सा भी दिख रहा है, जो दर्शक जुड़ रहे हैं वो ऐसी बदजुबानी पर गुस्से का इजहार कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि और एक दर्शक बलदेव सिंह सिरसा से हमारे साथ जुड़ गए हैं। बलदेव सिंह जी, क्या कहेंगे?
मैं इसके बारे में ये कहना चाहूंगा जी, आपने मेरे फोन को ब्लॉक किया हुआ है। मेरा फोन नंबर है चौरानवे छह सौ छिहत्तर बावन नौ सौ चौवन।
नहीं सर, ऐसा किसी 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 का किसी का फोन ब्लॉक नहीं होता। दर्श, ये बलदेव जी, सवा देखिए, नहीं, यहां पे कॉल आते रहते हैं तो उस हिसाब से बिजी होगा, आपका कॉल नहीं लगता होगा।
नहीं, मैं, मेरे मे, मेरे फोन से
ऐसा कुछ नहीं है कि किसी का ब्लॉक किया गया। आप अपनी बात रखिए।
वो ये कह रहे हैं ये नंबर ही नहीं, जबकि।
ठीक है बलदेव जी, आप हमारे साथ जुड़े, आप इसके लिए आपका धन्यवाद। आप भी जुड़ सकते हैं, जब भी फोन करें तो मुद्दे पर बात रखें, क्योंकि ये एक ऐसा सामाजिक प्लेटफॉर्म है जो आपकी बातों को सरकार तक पहुंचाने का काम किया जाता है। यहां से जो आप बातें यहां करते हैं पूरा हरियाणा देखता है, देश देखता है। और एक दर्शक रमन दिल्ली से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रमन जी, क्या कहेंगे?
देखिए, मैं ये अभी आपका प्रोग्राम देख रहा था, तो इसमें जो बता रहे हैं कि जो इनकी महिलाओं के लिए और कमेंट्स होते हैं पार्लियामेंट वगैरह में, तो इसके ऊपर जो अध्यक्ष है उनको एक्शन लेना चाहिए और इस टाइप के मेंबर्स को अगले इलेक्शन में बैन कर देना चाहिए, क्योंकि ताकि ये लोग जो है अभी तो ये शेर बन जाते हैं पार्लियामेंट में आके, और ऐसे लोगों को तो बिल्कुल अलाउ नहीं करना चाहिए पार्लियामेंट में, जहाँ भी पूरी देश देख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कम से कम
नहीं, जिन्होंने टिप्पणी की है वो कर्नाटक विधानसभा में की है।
हाँ, वो भी जो है पूरा देश तो देख रहा है ना, आप दिखा रहे हैं, देश देश देख रहा है।
हाँ। हम्म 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 बिल्कुल।
ये बात ये है कि ये अध्यक्ष की पावर होती है, इस टाइप के मेंबर्स को अगले इलेक्शन में ही बैन कर दो ताकि ये दोबारा ऐसा काम कर ही ना सके।
ठीक है रमन जी, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप भी जुड़ सकते हैं, नंबर हमारा आपके टीवी स्क्रीन पे है और जुड़कर आप भी अपनी राय दे सकते हैं। जो भी दर्शक जुड़ रहे हैं उनमें ऐसी बदजुबानी के खिलाफ गुस्सा भी देखने को मिल रहा है और सारे जो दर्शक हैं वो ये कह रहे हैं कि इस पर पार्टियों को संज्ञान लेना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए, ताकि महिलाओं को अपमानित करने वाले बयान, ऐसे लोग जो बयान देते हैं वो फिर कभी दुस्साहस ना कर सकें। लगातार हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पे है, उससे आप जुड़कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं, फोन करके वहां से नंबर लेकर और फोन कर अपनी राय दे सकते हैं। तो जुड़िए हमारे साथ और अपनी राय दीजिए, क्योंकि सरकार ने जो पहल की है उस पहल को लेकर जिस तरह से नेताओं की बदजुबानी सामने आ रही है, उससे ऐसे नेताओं की मानसिकता भी समझ में आ रही है कि महिलाओं को लेकर ऐसे नेताओं की सोच कैसी है, वो क्या सोचते हैं। जब वोट मांगने जाते हैं तो इनका फोकस होता है आधी आबादी पर, लेकिन जब बयान देने की बात आती है तो उसी आधी आबादी को अपमानित करते हैं और फिर वोट मांगने के लिए वहीं पहुंच जाते हैं। तो अब फिर महिलाओं को भी ऐसे नेताओं को लेकर सोचने की जरूरत है कि अगर आपका नेता ऐसा होगा वो क्या सोच रखता है। सिर्फ निंदा कर देने से ही और माफी मांग लेने से ही बात खत्म नहीं हो जाती। ऐसे कई नेता हैं जो इस तरह के घटिया बयानबाजी करते हैं और फिर माफी मांग लेते हैं। सवाल यह भी है कि क्या ये सुर्खियों बन, में बने रहने के लिए इस तरह की घटिया बयानबाजी करते हैं? बुजुर्ग नेता भी इसमें पीछे नहीं है। कई ऐसे बयान हैं, ऐसा नहीं है कि किसी एक ही पार्टी में इस तरह के नेता हैं। अगर आप इतिहास इस बदजुबानी की उठाएंगे तो करीब करीब सभी पार्टियों में इस तरह के नेता मिल जाएंगे जो महिलाओं को लेकर उन्होंने कभी ना कभी बदजुबानी की हो, गलत टिप्पणी की हो। ऐसे में जो दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे थे या जो जुड़ रहे हैं वो इसको लेकर नाराजगी भी जाहिर कर रहे हैं। चुनाव से पहले तो महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा हर पार्टी अपने घोषणा घोषणा पत्र में शामिल करती है, टॉप लिस्ट में रखती है, लेकिन जब उसी घोषणा पत्र को लागू करने की मांग की जाती है तो बदजुबानी देखने को मिलती है।
halla bol में इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Haryana News.